नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Poonam Singh Recipes में और मैं पूनम आज आप सबके लिए पालक की मठरी की रेसिपी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए, हम पालक और मेथी दोनों अपने ही गार्डन से ले लिए हैं और इसको डायरेक्ट पानी में न डालकर हम इसे स्टीम कर रहे हैं। तो नीचे उबलता हुआ पानी रख दिए हैं और जाली पर पालक रखकर हमें इसे एक से दो मिनट तक बस सॉफ्ट होने तक स्टीम कर लेना है। तो देखिए, जैसा चाहिए वैसा ये बिल्कुल स्टीम हो गया है। इसे उलट पलट कर हम अच्छी तरह से स्टीम कर लिए हैं। और ये करीब ढाई सौ ग्राम पालक है मेरा। तो देखिए अब इसको हटा देंगे और पानी का यूज आप सूप में या सब्जी में डालने में कर सकते हैं। इधर आलू एक ले लिए थे, उसको भी मैश लिए हैं। और पालक का हमें चिकना पेस्ट बना लेना है फ्रेंड्स। तो इसका हम पेस्ट भी बना लिए हैं बिल्कुल अच्छी तरह से। तो ये वंडर शेफ का हम हैंड ब्लेंड ये ख़रीदे थे मिक्सर अमेजोन से, इसका भी लिंक हम डालेंगे कभी आप लोग के लिए, बहुत अच्छा है। और इसी में हम बना लिए चिकना पेस्ट। इधर एक बोल हम गेहूं का आटा ले लिए हैं, एक बोल मैदा ले लिए हैं, ऑल फर ऑल पर्पस फ्लोर करीब अंदाज से वो सौ ग्राम है, और सूजी पचास ग्राम, बेसन पचास ग्राम, कलौंजी हम एक चम्मच ले लिए, अजवाइन एक चम्मच ले लेंगे और नमक स्वाद के अनुसार लेंगे, सॉल्ट टू टेस्ट। उसके बाद हम सारे चीज़ों को मिला लेंगे अच्छी तरह से। उसके बाद हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल मोयन के लिए। आप घी या बटर भी डाल सकते हैं जो आप लोग को पसंद हो। तो यहाँ हमें ज़्यादा बनाना था थोड़ा क्वांटिटी में, तो हम रिफाइंड ऑयल का यूज कर रहे हैं। तो देखिए थोड़ा सा और हम डाल रहे हैं इसमें। और ये मुट्ठी बनाने से बिल्कुल डो फॉर्म में आ जाए तो समझिए परफेक्ट मोयन है मठरी के लिए। और हाथ हिलाने से भी ये नहीं टूटता है। तो इसी में हम डालेंगे आलू, बॉयल आलू एक मैश कर लिए हैं और वही पालक प्यूरी, दोनों को मिलाकर। अगर आप बॉयल आलू डाल रहे हैं तो थोड़ा सा आपका मोयन कम भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी, वैसे बहुत खास्ता हो जाता है। तो सारे पालक को हम पोंछ कर निकाल लिए हैं और सबको मिलाकर हार्ड, बिल्कुल हार्ड नहीं, थोड़ा सा सॉफ्ट डो हमें रखना है ताकि ये हम बेल सके आसानी से। तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट डो तैयार है। इसमें सूजी जो है फूलेगा तो वो भी कड़ा होगा। एक घंटा इसे हम रेस्ट पर छोड़ देंगे। इधर हम साटा बना लेंगे मैदा और रिफाइंड तेल का, जो हम आगे यूज करेंगे। तो रेसिपी में आप बने रहिएगा। एक ही डो से हम तीन चार डिजाइन का आपको मठरी बनाकर दिखाएंगे फ्रेंड्स। तो देखिए ये साटा बिल्कुल तैयार हो गया है। इधर आटा भी रेस्ट कर चुका है। अब हम इसका गोली बना लेंगे, छोटा-छोटा पेड़ा जैसा।
और सबको हम बारी बारी से रोटी के शेप में ही, जितना पतला रोटी हम लोग बेलते हैं उतना ही पतला हम इसको बेल लेंगे, रिफाइंड ऑयल लगा लेंगे और उसको उसी के सहायता से चिकना हमें रोटी बेल लेना है। तो देखिए थिकनेस कितना बिल्कुल रोटी के बराबर है। तो ऐसे ही एक एक करके हम सारे रोटी को बेल लेंगे। प्लेट में भी तेल लगा लेंगे ताकि ये चिपके नहीं। वैसे ऑयल रहता है तो नहीं चिपकता है। तो देखिए सारा रोटी हम बना लिए हैं। अब इसको हम क्या करेंगे कि जो हम पेस्ट बनाए हैं उसको साटा भी बोलते हैं, तो उस पेस्ट की सहायता से हम एक एक करके सारे जो बेले हुए हैं रोटी उसको हम चिपकाएंगे। तो देखिए हम ब्रश की सहायता से भी आप इसको पेस्ट लगा लेते सकते हैं रिफाइंड और मैदा का, और हाथ, अपना हाथ जगन्नाथ भी सही है, और हाथ से भी हम उसे लगा लेंगे। रोटी डालते जाएंगे, फैलाकर इसे एक बराबर हमें करना है ताकि लेयर इसका एक समान बने। तो देखिए ऐसे ही एक एक थोड़ा सा गीला हो गया है मेरा। आप लोग थोड़ा सा डो और इससे टाइट रखिएगा क्योंकि गर्मी का सीज़न आ रहा है और आलू भी है, तो आलू के चलते भी थोड़ा ये सॉफ्ट हो जाता है। आप चाहें तो आलू स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन स्वादिष्ट लगता है खाने में, इसलिए हम डालें। आप लोग चाहें तो आलू स्किप भी कर सकते हैं। इधर बीच बीच में हम थोड़ा सा मैदा का भी डस्टिंग कर दे रहे हैं ताकि इसका लेयर अच्छी तरह से हो जाए। तो देखिए ये पूरा हम लगाकर तैयार कर लिए और ऊपर से भी हल्का सा हम मैदा का डस्ट कर दिए ताकि थोड़ा जो मॉइस्चर है वो मैदा ऑब्जर्व कर ले। तो इसे ही बिल्कुल टाइट हमें डो तैयार करना है कि ये रोल तैयार करना है ताकि ये खुले नहीं। वैसे तलने में तो थोड़ा सा लेयर खुल जाता है, लेकिन खाने में मज़ेदार क्रिस्प बना रहता है। तो देखिए इसे अब ना हमें बेलना है ना कुछ, ऐसे ही काट लेना है और थोड़ा सा इसका हमें शेप बना देना है ताकि देखने में सुंदर लगे। तो देखिए सारा कट कर लिए और ऐसे ही हल्का हल्का हाथ से दबाकर और इसको बोट का शेप दे देंगे। तो ये देखने में भी सुंदर लगता है फ्रेंड्स और खाने में भी बहुत मज़ेदार लगता है। तो ये एक तरह का तैयार हो गया मठरी कट करके। अब हम आपको दूसरी तरह का काट कर बताएंगे। तो डिज़ाइन देखना है तो ज़रूर बने रहेंगे, स्किप न करेंगे। एक से एक सुंदर डिज़ाइन हम आपको बनाकर दिखाएंगे। और फ्राई करने का तो सबको आइडिया है कि कैसे फ्राई करना है।
और हाँ फ्रेंड, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वे रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट तो बनता है फ्रेंड्स। और आप लोग का सपोर्ट सबसे ज़रूरी है हम लोग के लिए। तो देखिए इसको हम रिंग टाइप का मठरी बना रहे हैं काट कर। इसमें भी दो तीन तरह का डिज़ाइन बनता है, आपको आगे हम दिखाएंगे। तो इसको हम ऐसे मोड़ लेंगे और जितना आप इसको घुमा सके घुमा लें, और ये बिल्कुल ही लेयर बाय लेयर खुल जाता है फ्राई होते समय। तो देखिए एक हम मठरी ऐसे बना लिए और एक हम बनाएंगे और बड़ा शेप में। तो देखिए उसको भी हम कट कर रहे हैं। होली का सीजन है, रमजान, रमज़ान का सीजन है, तो एक से एक खाने की चीज़ें हम लोग देख रहे हैं, बना रहे हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। तो हैप्पी होली सबको, हैप्पी रमज़ान आप सबको। तो देखिए ये एक फ्लावर का डिज़ाइन का हम बनाए हैं, तो उसको भी हम बनाकर बता दे रहे हैं आपको कि कैसे ये बना है। तो पूड़ी जैसा ही सारे चीज़ें हमको बेलना है, पूड़ी के जैसा ही, और इसे कट कर लेना है। बहुत सारा डिज़ाइन है, लेकिन समय के चलते हम लोग ज़्यादा वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए नहीं बनाए। जो मेन मेन डिज़ाइन था हम बना दिए। अब इसको हमें नीचे के तरफ से, जैसे ट्रायंगल में रखते जा रहे हैं तो नीचे का जो नुकीला पार्ट है उसको लेते हुए हमें रोल करते जाना है। थोड़ा सा ये किनारे आ गया है तो वीडियो में नहीं आया है, तो बिल्कुल नीचे से कोना वाला भाग से शुरू करना है। तो देखिए रोज का शेप हो गया ये, और कितना सुंदर फूल तैयार हो गया है ना। तो पहले हम एक बना कर देख लिए थे कि अच्छा बन रहा है कि नहीं, बिल्कुल सुंदर बना। तो फिर हम आप लोग के लिए वीडियो में भी ये दिखा दिए। इधर तेल गरम कर लिए हैं और हल्का मीडियम टू लो फ्लेम पर ही हमें हल्का गुनगुना तेल में ही डालना है, ज़्यादा तेज़ में नहीं डालना है, न तो फिर ऊपर का लेयर लाल हो जाएगा और अंदर कच्चा ही रह जाएगा। तो बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पर हमें इसे शुरू में रखना है। बीच में फिर कुछ एक मिनट के करीब हम तेज़ करेंगे, ताकि क्योंकि इसमें आलू है तो आलू थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है, इसलिए हमें बीच में तेज़ करना पड़ता है ताकि आलू भी क्रिस्प हो जाए। तो देखिए थोड़ा सा ग्रीन कलर फ्राई करने पे ब्राउन तो हो ही जाता है, बिल्कुल सेम ग्रीन नहीं रह पाता है, लेकिन हेल्दी और टेस्टी बिल्कुल है ये मटरी। तो देखिए इधर रिंग वाला मटरी हम डालें, फ्लावर सब डालें। इसको भी शुरू में नहीं हमें चलाना है, एक साइड से हल्का फ्राई हो जाए, तब हमें इसे फिर उलट पलट करके क्रिस्प होने तक सेक लेना है। देखिए ये लंबा वाला खा जो हम बनाए थे वो है मठरी, दिख रहा है। तो ऐसे ही बना लेना। होली तो उल्लास और उमंग का चीज़ है फ्रेंड्स, तो इंजॉय कीजिए आप लोग वेराइटी वेराइटी के पकवान बनाकर। तो देखिए ये बैच भी फ्राई होकर तैयार हो गया। तो थैंक्स फॉर वाचिंग फ्रेंड्स, पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day, happy Holi.